प्रश्न नंबर 8, श्री विवेक अपने हिसाब एक अरा लेखा पद्धति से रखते हैं, उसकी संपत्ति व दायित्व का विवरण निम्नलिखित दिया गया है 1/4/2015 और 31/3। तो हम प्रारंभिक पूंजी ज्ञात करेंगे, तो प्रारंभिक पूंजी फिर अंतिम पूंजी प्राप्त करेंगे। उससे पहले हम यहाँ देख लेते हैं ज़मीन मकान दिया है, तो सबसे पहले हम ये इसका पत्रक बनाते हैं, पत्रक ए। तो यहाँ पर देखो पत्रक ए में है ज़मीन मकान संपत्ति साइड आएगी, फर्नीचर संपत्ति है, कंप्यूटर संपत्ति है, स्टॉक भी संपत्ति है, रोकड़ शेष संपत्ति है, बैंक शेष संपत्ति है, देनदार संपत्ति है, लेनदार क्या है, तो ये दायित्व है, चुकाना बाकी शेष बाकी वेतन दायित्व में लिखेंगे, अग्रिम चुकाया कहाँ लिखेंगे हम, तो हम संपत्ति में लिखेंगे। अब देखो इसका लेखा किस तरह से करते हैं, देखते हैं। तो हम यहाँ पर लिखते हैं, सबसे पहले लिखते हैं ज़मीन मकान। तो ज़मीन मकान कितने का है, तो ये ज़मीन मकान है 1,40,000, 1,40,000 लिखते हैं। फिर लिखते हैं फर्नीचर, फर्नीचर हमारा कितने का दिया गया है, तो 30,000 दिया गया है, तो 30,000 लिख देते हैं। फिर है हमारे पास कंप्यूटर, तो यहाँ लिखते हैं कंप्यूटर, नहीं है तो डैश कर देते हैं। फिर रोकड़ शेष लिखते हैं, रोकड़ शेष, तो रोकड़ शेष हमारे पास 36,000 है, तो 36,000 लिख देते हैं। ओके, उसके बाद हमारे पास आता है स्टॉक लिखना रह गया, सॉरी ये स्टॉक है, स्टॉक। फिर वो रोकड़ शेष 11,000, तो रोकड़ शेष लिखते हैं 11,000, रोकड़ शेष 11,000 है तो 11,000 लिख देते हैं। उसके बाद हम लिखते हैं बैंक शेष, तो बैंक शेष हमारे पास क्या कितना दिया गया है, 58,000, तो 58,000 लिख देते हैं। उसके बाद लिखा है देनदार, तो देनदार हमारे पास कितना है, तो देनदार हमारे पास है 23,000, तो 23,000 लिख देते हैं। उसके बाद हमारे पास लिखा है लेनदार, तो लेनदार हमारे पास कितना है, तो लेनदार है 24,000, तो 24,000 यहाँ लिख देते हैं। और उसके बाद लिखा है चुकाना बाकी वेतन, चुकाना बाकी वेतन कितना दिया है, चुकाना बाकी वेतन, तो ये दिया है हमको 4,500 रुपये, तो 4,500 रुपये लिख देते हैं। अब हम यहाँ पर ध्यान रखते हैं। फिर रह गया है अग्रिम चुकाया बीमा, तो यहाँ लिखते हैं अग्रिम चुकाया बीमा कितना दिया गया है, तो 2100 दिया है, तो 2100 लिख देते हैं। टोटल मार देते हैं तो इसका टोटल कितना आता है, तो टोटल इसका आता है, कैलकुलेशन करके रखता हूँ, कितना होगा, 3,00,100 रुपये। यहाँ भी हम लिख देते हैं 3,00,100 रुपया। अब यहाँ लिखते हैं अंतिम पूंजी, सॉरी प्रारंभिक पूंजी, प्रारंभिक पूंजी। तो प्रारंभिक पूंजी कितना आएगा, तो 3,00,100 रुपये में से हम ये घटाते हैं 28,500, 28,500 घटाते हैं, इन दोनों का टोटल करके घटा देते हैं, हमारे पास आता है 2,71,600 आ जाता है। तो ये हमारा क्या आया है, प्रारंभिक पूंजी आई है। अब हम <clears throat> अंतिम पूंजी ज्ञात करते हैं। तो इसी तरह से हम अंतिम पूंजी ज्ञात करते हैं। फिर लिखेंगे हम यहाँ पर जमीन मकान, जमीन मकान कितना है, 1,40,000 का है। उसके बाद फर्नीचर दिया है, फर्नीचर हमारा 45,000 है, तो 45,000 लिखते हैं। फिर लिखा है कंप्यूटर, कंप्यूटर अब इसमें कितना दिया है, 24,000 का दिया है। उसके बाद स्टॉक देखते हैं, तो स्टॉक हमारा कितने का है, तो स्टॉक हमारे पास है 21,000 का, तो 21,000 का स्टॉक लिखा है। और उसके बाद हम देखते हैं तो क्या लिखा है, रोकड़ शेष, तो रोकड़ शेष हमारा कितना है, 14,000 है। रोकड़ शेष 14,000। फिर बैंक शेष देखते हैं, तो बैंक शेष हमारे पास कितना है, 32,000 है। फिर हम देखते हैं देनदार, तो देनदार हमारे पास कितना है, 32,000 है। फिर है लेनदार, तो यहाँ लेनदार इधर साइड लिखेंगे, दायित्व हमारा, तो दायित्व साइड लिखेंगे। लेनदार कितना दिया गया है, 21,000 दिया गया है, 21,000 लिखा है। चुकाना बाकी भी हमारा दायित्व है, चुकाना बाकी वेतन कितना है, 5,400 दिया है। फिर अग्रिम चुकाया बीमा 3,000 हमारी संपत्ति है, अग्रिम चुकाया बीमा कितना हुआ है 3,03,000। टोटल मार देते हैं तो इसका टोटल आता है 3,11,000। इधर भी हम लिख देते हैं 3,11,000 और यहाँ लिखते हैं हम लोग अंतिम पूंजी। अंतिम पूंजी कैसे ज्ञात करते हैं तो 3,11,000 में से ये घटाते हैं तो 21 और ये 5 26,600, 26,400 घटाते हैं तो हमारे पास आता है 2,84,600 आ जाता है। अब हम ज्ञात करते हैं लाभ हानि दर्शाता पत्रक को तैयार करेंगे। तो उससे पहले हम समायोजन पढ़ लेते हैं क्या क्या दिया गया है। तो यहाँ पर समायोजन दिया है कि धंधे में तारीख 1/4/2015 के दिन 6,000 और 1/10/2015 के दिन 4,000 रोकड़ आहरण लिया, तो ये आहरण दिया है। फिर जब 15,000 का निजी फर्नीचर लेके आए हैं और फिर हम 24,000 का निजी कंप्यूटर लेके आए हैं और 21,000 का रोकड़ पेड़ी में लाए हैं, रोकड़ पेड़ी में लाए हैं। ज़मीन मकान फर्नीचर 10% की दर से घिसाई गिननी है सभी पर, ज़मीन मकान फर्नीचर पर, जबकि कंप्यूटर पर 20% की दर से घिसाई गिननी है। देनदार पर 5% दर के डूबत अनामत प्रावधान है। पूंजी पर 10% की दर से, आहरण पर 8% की दर से ब्याज गिनना है। इसके ऊपर से हमको आर्थिक चिट्ठा भी बनाना है और लाभ हानि पत्रक दोनों हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिखते हैं अंतिम पूंजी। अंतिम पूंजी हमने पत्रक बी बनाया था। पत्रक बी के अनुसार, पत्रक बी के अनुसार कितना था, 2,84,600 था। उसके बाद हम लोग यहाँ लिखते हैं जोड़ो। जोड़ो क्या जोड़ते हैं, आहरण। एक नगद आहरण है, कब लिया है, 1/7/2015 के तक, कितना 6,000 है। फिर हमने 1/10/2015 से लिया था जो 4,000 है। फिर टोटल कितना हुआ था, इसका टोटल 10,000 हुआ। तो ये हमारा जोड़ने के लिए बोला है तो जोड़ देते हैं तो 2,94,600 हो जाता है। उसके बाद हम क्या करते हैं, घटाना है हमको यहाँ पर, घटाओ घटाओ, क्या घटाते हैं तो प्रारंभिक पूंजी। प्रारंभिक पूंजी पत्रक ए के अनुसार उसमें हमने ज्ञात किया था, उसके अनुसार लिखते हैं। कितना लिखा है, 2,71,600 और घटाना है। आप चाहो तो डायरेक्ट इधर से घटा के यहाँ लिख सकते हो, फिर और भी घटा सकते हो, तो हम लोग सब इधर ही लिख लेते हैं, फिर उसके बाद टोटल मार के उधर लिख देंगे। तो यहाँ है अतिरिक्त लाई गई पूंजी, अतिरिक्त समायोजन अभी हमने पढ़ा था, उसके अनुसार लाई गई पूंजी। तो हम लोग क्या क्या लेके आए थे वो देखते हैं। सबसे पहले हम लोग लेके आए थे निजी फर्नीचर, निजी फर्नीचर कितने का लेके आए हैं, तो 15,000 का। उसके बाद हम लेके आए निजी कंप्यूटर, कितने का लेके आए हैं, तो कंप्यूटर हम लेके आए हैं 24,000 का, तो 24,000 लिखते हैं। फिर हम लिखते हैं रोकड़ भी लेके आए हैं, तो रोकड़ कितना लेके आए 21,000। इन सब का टोटल मारते हैं तो 3,31,600 आता है। तो हमारे पास यहाँ पर हानि होती है, ये ज़्यादा टोटल हो गया तो यह हो गया 37,000। यहाँ लिखते हैं समायोजन से पहले की सकल हानि, सकल हानि 37,000 आया है। तो ये हमारा आया है समायोजन से पहले की सकल हानि 37,000 है। उसके बाद हम यहाँ लिखते हैं जोड़ो, लाइन में छोड़ देते हैं, हाँ यहीं पर जोड़ो। क्या करते हैं जोड़ो में क्या क्या जोड़ेंगे, तो समायोजन का जो भी दिया है वो हम लोग जोड़ते हैं। तो यहाँ लिखते थे समायोजन, समायोजन। नंबर 1 है जमीन, जमीन मकान। तो जमीन मकान पर आपको 10% की दर से लेने की है घिसाई, तो 1,40,000 गुणा 10% करोगे तो कितना आता है, 14,000 आ जाता है। 14,000 यहाँ लिखते हैं। नंबर 2 लिखते हैं फर्नीचर, फर्नीचर पर भी 10% की घिसाई है, तो हम लोग 10% की दर से यहाँ पर ध्यान रखना है। एक तो फर्नीचर है यहाँ पर 30,000 का 10% लेना है, प्लस 15,000 पर जो हम लेके आए थे अतिरिक्त पूंजी 15,000 पर 10% लेना है।
से 7 मास का, 7 महीनों का गिनना है। तो आप कैलकुलेशन से गिन सकते हो। कैसे गिनना है तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि 15,000 करेंगे और फिर हम लोग लिखेंगे 10/100 और 7/12, इस तरह से हम लोग इसका ज्ञात करेंगे। और इसका तो हमको पूरा निकालना है, यानी 3,000 इसका हो जाएगा। इस तरह से आप निकालते रहना है। तीसरा है, हम यहाँ पर देखते हैं तो कितना आ जाता है, इसका मैंने कैलकुलेशन करके रखा है। तो यहाँ होता है 3,875 होता है। यहाँ लिखते हैं कंप्यूटर, तो कंप्यूटर पे हम देखते हैं एक 20% की घिसाई लेनी है। तो यहाँ पर देखोगे 24,000 का लेना है हमको, 24,000। हम यहाँ पर देखते हैं तो ये हमारे पास है 9, 1/9/2015 को लेके आए तो कितने महीने होते हैं, तो 9 10 9 10, क्योंकि एक तारीख दिया है इसलिए 9वां भी गिनेंगे, 9 10 11 12 1 2 3, 7 महीने का होता है। बोले तो 7 मास का, ओके, इसमें भी 7 मास का लेना है तो हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं। तो ये होता है 2,800 इसका आता है। चौथा है पूंजी पर ब्याज, पूंजी पर ब्याज कितना दिया समाज में 10%। तो पूंजी जितनी भी है तो हमारे पास यहाँ पूंजी, तो यहाँ लिखते हैं एक तो 2,71,600 प्रारंभिक पूंजी थी, उसका हमको 10% लेना है, प्लस हम 60,000 लेके आए हैं तो 60,000 का 10% की दर से 7 मास का निकालना है, तो हमारे पास आ जाता है 30,600 आ जाता है। फिर लिखते हैं डूबत ऋण अनामत, डूबत ऋण अनामत, तो डूबत ऋण अनामत हमारे पास कितना है 32,000 का 5% की दर से, तो 32,000 का 5% की दर से 1,600 आ जाता है। और फिर हम इसका टोटल करते हैं, कितना आता है टोटल, तो हमने कर लिया है इसका 52,935 आता है, 52,935। तो हम लोग इसको जोड़ देते हैं। अगर हमारे पास यहाँ लाभ होता, यहाँ पर यहाँ 37,000 अगर लाभ होता तो हम इसको घटाते, हानि हुआ है इसलिए हम लोग यहाँ पर जोड़ रहे हैं। तो जोड़ते हैं तो कितना हो गया है 89,935 हो जाता है। ये हम लोग यहाँ लिखते हैं। अब यहाँ लिखेंगे घटाओ, घटाओ में हम क्या घटाएंगे, तो हम लिखेंगे आहरण पर ब्याज, आहरण पर ब्याज। तो कैसे गणना करेंगे, तो यहाँ 6,000 है का 8% की दर से 9 मास का और 4,000 लिया है, 4,000 का 8% की दर से 6 मास का गिनना है। तो कितना होता है, तो 520 होता है। तो हम लोग यहाँ पर लिखते हैं 520, घटाते हैं 520 तो कितना हो जाता है, 89,415 रुपये आता है। इस तरह से ये हो जाता है। अब हम आर्थिक चिट्ठा बनाएंगे। श्री विवेक का तारीख 31/3/2016 के दिन का आर्थिक चिट्ठा हम बनाएंगे। पूंजी दायित्व संपत्ति लेना, तो हम लोग लिखते हैं इधर संपत्ति में सबसे पहले फर्नीचर का लिख देते हैं, फर्नीचर। तो हम देखेंगे तो फर्नीचर हमारा दिया गया है 1/4/2015 तक 30,000 था, फिर 31/3/2016 को 45,000 हो गया, यानी शुरू में हमारा कितना था, 30,000 था। तो फिर वृद्धि हुई बरोबर, तो कितना वृद्धि हुई, तो यहाँ लिख देंगे वृद्धि, तो कितना लेके आए हैं, 15,000। कब लेके आए थे, 1/9/2015 को लेके आए थे। आप लिखना हो तो लिखें 1/9/15, ओके। 15,000 लेके आए तो कितना हो गया, 45,000 हो गया। यानी कि आप देखेंगे तो 31/3/2016 के खाने में 45,000 लिखा है। तो यहाँ 45,000 हम यहाँ पर टोटल कर, क्योंकि इसकी घिसाई गिननी है। घिसाई की गणना हमने किया था समायोजन में, तो देख समायोजन में किया हुआ है कितना घिसाई आया है, तो यहाँ लिखेंगे माइनस घिसाई, घिसाई कितनी आई है घिसाई हमारी, तो घिसाई हमारी आई है 3,875। हम घटा के लिखते हैं तो 41,125 इसका आंसर आता है। अब हम ज़मीन मकान लिखते हैं, तो ज़मीन मकान 1,40,000 है। शुरुआत में भी इतनी थी और अंतिम भी इतनी ही दिया हुआ है, यानी वृद्धि हुई नहीं है। इस पर हम डायरेक्ट घिसाई गिन लेते हैं। घिसाई गिनते हैं, घिसाई कितना है, 10% के हिसाब से 14,000 है। घटा देते हैं तो 1,26,000 आ जाता है, 1,26,000। फिर हम लिखते हैं कंप्यूटर, कंप्यूटर शुरुआत में नहीं था लेकिन अंतिम में आया है 24,000, और इसकी घिसाई गिनते हैं, घिसाई इसका आता है 2,800 रुपया, और 21 घटा के लिखते हैं तो 21,200 आ जाता है। अब हम देनदार लिखते हैं, देनदार हमारे पास कितना है, 32,000 है, ओके। उसमें से हम लोग लिखते हैं डूबत ऋण अनामत, डूबत ऋण अनामत कितना आया है? डूबत ऋण अनामत तो 1600 आया है, घटाते हैं तो 30,400 आ जाता है। अब आगे लिखते हैं। फिर हमारे पास दिया है स्टॉक, स्टॉक लिखते हैं तो कितना है? 21,000 का स्टॉक है। फिर बैंक शेष है, बैंक शेष 32,000 दिया है। फिर रोकड़ शेष दिया है 14,000 रुपया। अग्रिम चुकाया बीमा 3,000। अब हम पूंजी दायित्व साइड लिखते हैं तो पूंजी दायित्व में हम लिखते हैं प्रारंभिक पूंजी, भेक पूंजी कितनी थी तो 2,71,000। ओके, 2,71,000 वृद्धि हुई है इसके ऊपर। 1/9/15 को लेके आए थे तो क्या क्या लेके आए थे तो हम यहाँ लिखते हैं फर्नीचर कितना है 15,000, कंप्यूटर 24,000 और फिर हम यहाँ पर लिखते हैं नगद, नगद कितना लेके आए 21,000। टोटल यहाँ कर देते तो 60,000 की वृद्धि हुई, बरोबर। और साथ में हम यहाँ पर लिखते हैं पूंजी पर ब्याज भी है, समायोजन में लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं पूंजी पर ब्याज कितना हुआ तो 30,660 है। इन सब का टोटल यहाँ लिखते हैं तो 3,62,260 आ जाता है। इसमें से हम शुद्ध हानि घटाते हैं। इससे पहले वाले पत्रक में शुद्ध हानि ज्ञात करी थी, कितना आया था 89,415। तो हमारे पास आ जाता है 2,72,845 आता है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर आहरण लिखते हैं, 10,000 का आहरण है प्लस आहरण पर ब्याज 520, यानी कितना घटाना है हमको 10,520 घटाते हैं तो 2,62,325 आ जाता है। फिर उसके बाद हम लिखते हैं, तो ये हम लोग घटा के लिखा है बरोबर। उसके बाद हम लिखते हैं लेनदार, लेनदार कितना है? 21,000 का लेनदार है। फिर चुकाना शेष वेतन, चुकाना शेष वेतन है 5,400। टोटल दोनों साइड का समान आता है, चेक कर लिया है हमने। ये 2,88,725, 2,88,725। इस तरह से ये वीडियो पूरा होता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।